पश्चिमी delta और Jezero crater मंगल के crater तल के बीच संपर्क का Ground penetrating radar अवलोकन। National Aeronautics and Space Administration NASA के Perseverance rover को हाल ही में मंगल ग्रह के Jezero crater के आधार पर प्राचीन झील के तलछट के प्रमाण मिले हैं। इस नई खोज ने लाल ग्रह पर नमूनों में जीवन के निशान खोजने की नई आशा जगाई है। rover ग्रह पर पिछले जीवन के संकेत खोजने के लिए crater की जांच कर रहा है और भविष्य में पृथ्वी पर संभावित वापसी के लिए नमूने भी एकत्र कर रहा है। बयान के अनुसार California विश्वविद्यालय, Los Angeles, UCLA और ओस्लो विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने crater फर्श पर समय के साथ तलछट परतों के गठन में नई अंतर्दृष्टि का खुलासा किया। वैज्ञानिकों और शोधकर्ताओं ने मंगल ग्रह के उपसतह प्रयोग RIMFAX उपकरण के लिए rover के Radar Imager का उपयोग करके एकत्र किए गए डेटा का अध्ययन किया। rover फरवरी 2021 में लाल ग्रह पर 45 किलोमीटर Jezero crater के अंदर उतरा, जिसके बारे में माना जाता है कि यह कभी एक बड़ी झील और नदी delta की मेजबानी करता था। तब से rover पिछले जीवन के संकेतों की तलाश में गड्ढे को खंगाल रहा है और नमूने एकत्र कर रहा है। जब rover मंगल की सतह पर यात्रा करता है तो RIMFAX उपकरण 10 सेंटीमीटर के अंतराल पर रडार तरंगों को नीचे की ओर भेजता है और सतह से लगभग 20 मीटर की गहराई से परावर्तित तरंगों को मापता है। यह crater फर्श की उपसतह profile बनाने के लिए किया जाता है। हाल के RIMFAX डेटा ने पानी द्वारा जमा किए गए तलछट के सबूत दिखाए, जो एक बार Jezero crater में भर गया था। इन निष्कर्षों ने इस संभावना को प्रज्वलित कर दिया है कि Jezero में सूक्ष्मजीवी जीवन रहा होगा। यदि लाल ग्रह पर सूक्ष्मजीवी जीवन मौजूद होता तो crater से तलछट के नमूनों में उनके अवशेषों के संकेत होते। दो अलग अलग जमाव अवधियां हुईं, जिससे Jezero crater के फर्श पर तलछट की परतें बन गईं, जो नियमित और क्षैतिज दिखाई देती हैं। बयान में उल्लेख किया गया है कि झील के जल स्तर में भिन्नता के कारण कुछ तलछट जमा हुई, जिसके कारण एक विशाल delta का निर्माण हुआ। रडार माप में delta के नीचे एक असमान गड्ढा तल भी पाया गया है, जो वैज्ञानिकों के अनुसार तलछट जमा होने से पहले कटाव के कारण होने की उम्मीद है। जैसे जैसे झील सूखती गई, तलछट की परतें नष्ट होती गईं, जिससे आज सतह पर दिखाई देने वाली भूगर्भिक विशेषताएं बन गईं।